हथेली में कैसे देखेंगे बुध-आदित्य योग? क्या होता है ये बुध-आदित्य योग? नक्षत्र में जब पृथ्वी के सामने सूर्य है, ठीक है, और उसके मध्य एक बिंदु के रूप में बुध दिखाई पड़ता है। हम अपने नक्षत्र मंडल में जब देखते हैं तो हमको, हम टेलीस्कोप लगा के जब देखते हैं तो सूर्य पे एक ब्लैक स्पॉट, एक काला बिंदु छोटा सा राई के बराबर वो दिखता है, वो बुध होता है, क्योंकि वो उसकी रोशनी को रोक कर चलता है, तो इसलिए हमको वहाँ से दिखता है। तो जब वो सामने आ जाता है, पृथ्वी और सूर्य के सामने आ जाता है बुध, तो बुध-आदित्य योग बनता है। और कुंडली में भी आप देखेंगे बारह घर की कुंडली होती है और और नौ ग्रह हैं, बारह भाव हैं, राशियाँ बारह हैं। बुध-आदित्य योग बनने के चांसेस ज़्यादा इसलिए होते हैं कि बुध सूर्य से ज़्यादा दूर नहीं जाते हैं, एक या दो दो घर जाते हैं दूर बस, क्योंकि वो बुध के, बुध जो मरकरी है वो सबसे करीब है सूर्य के, सबसे करीब है सूर्य के, तो वो ज़्यादा दूर नहीं जा पाते हैं। ज़्यादातर समय वहाँ पे दिन ही रहता है, सूर्य के पास हैं और बहुत गर्म है और बहुत रोशनी है उनमें। हथेली में बैठने वाले हमारे बुध जो है वो व्यापार को दिखाते हैं। तो ये वाला पर्वत जो होता है ये बुध का पर्वत होता है और यहाँ से हम पता लगते हैं कि हमारी उद्यमिता से हमको कितना लाभ मिलेगा। और ये होता है सूर्य का पर्वत। यहाँ से अगर कोई लाइन जुड़ जाए तो बुध, बुध-आदित्य योग बनता है। आदित्य मतलब सूर्य, तो बुध और आदित्य यानी सूर्य का योग बनता है, उसे हम बुध-आदित्य योग कहते हैं। आज मैं आपको वो लाइन दिखाऊंगा साथियों। मैं आरंभ करता हूँ। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। एक बार हथेली की पूरी पिक्चर देखिए। ये है हमारी रिंग फिंगर और ये है हमारी कनिष्ठा, सबसे छोटी उंगली। अब इसके कनिष्ठा के नीचे यहाँ पे बनते हैं बुध, और हमारी रिंग फिंगर जिसमें जिसमें जातिका ने रिंग भी पहनी हुई है, इसके नीचे बनता है सूर्य का पर्वत। अब ये दोनों को कोई लाइन निश्चल रूप से जोड़ दे। अब देखिए एक लाइन यहाँ से अब ये है सूर्य का पर्वत और ये है बुध का पर्वत, जुड़े हुए हैं दोनों उस लाइन से। तो ये ये रेखा कहलाती है बुध आदित्य योग। Intelligence, communication skill. Intelligence तो खैर होती है। अब क्योंकि सूर्य के पास में ही बुध है तो बुध आदित्य योग कॉमन योग भी है, लेकिन हाँ एक इंटेलिजेंसी का फैक्टर तो है, कारक भी है। व्यक्ति कितना इंटेलिजेंट हो सकता है और कितनी समझदारी उसमें हो सकती है। खैर ज्योतिष में स्थान का भी प्रभाव पड़ता है, जैसे भारत में जो पैदा होगा वो ज्ञानी होगा ही, तो ये भाव ज़मीन का भी मिल जाता है, क्योंकि ये भूमि दिव्य भूमि है। अब अगर सूर्य का पर्वत यहाँ से, और ये है सूर्य का पर्वत और ये है बुध का पर्वत, अगर इस लाइन से जुड़ जाए तो हम कहते हैं कि इसे बुध आदित्य योग है। तो बुध आदित्य योग होते हैं तो ऐसे लोगों के गुरु भी अच्छे होते हैं। ये देखिए ये गुरु है और यहाँ पे एक मछली का भी फॉर्मेशन है। ऐसे लोगों के गुरु भी अच्छे होते हैं। ऐसे लोग धन कमाते हैं अपनी इंटेलिजेंस से। कितना कमाते हैं ये नहीं कह सकते हैं कि कितना कमाते हैं, लेकिन हाँ अपनी इंटेलिजेंस से, अपने कौशल से, अपने दिमाग से वो धन बनाते हैं। ये एक चीज़। दूसरी चीज़ कम्युनिकेशन की स्ट्रेंथ। जब वो बोलना चालू करते हैं तो अंतहीन बोल सकते हैं किसी विषय पे और बिना रुके निरंतर। तो उनमें स्पीकिंग पावर भी बहुत होता है, जिसको हम कह सकते हैं टॉकेटिव। हम उसे विट एंड ह्यूमर भी कह सकते हैं, जो हंसमुख स्वभाव का होता है, हर दिल अजीज़ होता है, सबको हंसाता रहता है। बुध बुध आदित्य योग ये भी हमें प्रदान करते हैं, क्योंकि बुध भी स्नेह प्रेम के देवता हैं, सुंदर सुंदरता के देवता हैं, सबसे सुंदर ग्रह हैं, तो वो भाव भी आ जाता है। तो ऐसे लोग हंसमुख होते हैं। और बुध आदित्य योग वाले अपनी बोलने के कारण, क्षमता के कारण लव कर बैठते हैं या कहीं हो जाता है, ये उनमें ये उनमें बहुत कॉमन होता है। ये लोग लव मैरिज ही करते हैं, सूर्य और बुध आदित्य योग वाले। तो एक हो गया इंटेलिजेंट बहुत होते हैं, और दूसरी दूसरा चीज़ है कम्युनिकेशन स्ट्रेंथ बहुत होती है। आप उसे सीधा सामने कोई व्यक्ति बोल रहा है, किस प्रकार वो बोल रहा है, वो देखकर आप जान सकते हैं कि बुध आदित्य योग कितना प्रबल है किसी के पास।
डिग्री में जितना पास होगा वो सूर्य के, अगर अगर चार डिग्री से सात डिग्री आप अपनी कुंडली में देखिए, सूर्य और बुध की डिग्री चार और सात के बीच में है तो बहुत प्रभावी होता है। बारह डिग्री के बाद तो वो डूब, वो अस्त हो जाता है। तो अगर पास में डिग्री है चार से सात के बीच में तो अच्छा प्रभाव देगा। तो आप अपनी इंटेलिजेंस लेवल जो है कभी कभी हम अपने आप को कमतर आंक लेते हैं। कभी कभी हम अपने आप को ओवर कॉन्फिडेंस में तो सभी चर्चा करते हैं, लेकिन कभी कभी हम अंडर कॉन्फिडेंस में भी रह जाते हैं। कभी कभी हमें पता होता है, अरे यार ये तो मैं कर सकता था यार, मैंने क्यों नहीं किया? वो अपने पराक्रम पे पछतावा होता है। तो ऐसी तो ऐसी नेगेटिव फीलिंग भी दे जाते हैं। तो जब ऐसे जातक जब भी बोलेंगे, बहुत बोलेंगे। बहुत अच्छा स्पीकिंग पावर होता है और बहुत अच्छा बुद्धि का विकास होता है, ऐसे लोग को गुरु भी अच्छा होता है। आशा करता हूँ मित्रों, मेरा ये मूल्यांकन बुध-आदित्य योग पर आपको पसंद आया होगा। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करते चलिए, नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।